प्रजनेश वर्मा आप देख रहे हैं जन्नायक एक्स्प्रेस निउस जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दिल्ली के चारो तरब हमारे किसान भाई आंदोलन कर रहे हैं बनाए गए तीन काले कानूनों के खिलाब और यह आंदोलन लगभग एक महिने से भी जादा जारी है उसी को देखते हुए आज हम लोग पुरैना गाओं में आये हैं और आज यहां के किसानों से जानेंगे कि यह जो कानून जो सरकार के द्वारा बनाए गए हैं यह कितने सही हैं या गलत हैं और जिस तरीके से किसानो den Dick Day और नन्यAU का कहना है कि पहले इन कानूनों को वापस लिया जाए तभी हमारी सरकार से बात होगी तो आये जानते हैं कि इसकी जमीनी हाकीकत क्या है यह हमारे सभी किसान हैं पुरैना गाउं में किसी की दो भी घहे खेती है किसी की चार भी घहे खेती है तो आये आज हम इन से जानते हैं कि यह कानून कितना सही है या गलत है आईए आया जल्दी हुआ तो ऑप रहा है क्या नाम है अपका हमारा संभोल लाल कितनी खेती यह दो भी गहए क्या क्या बोठते हैं आप धान गें हूं अच्छा यह बताए जो किसानों का जो आंदोलन जो दिल्ली में च चल रहा है तिन काले कानूनों के खिलाप आप जानते वो सही है कि गलत है किसान सही या सरकार सही है किसान सही है किसान गरीब है पिर भी सही है अच्छा यह जो कॉंट्रेक्ट फार्मिंग की जो बात कही जा रही है कि आप जो है किसी को जो है कॉंट्रेक्ट पर जो है आपके किसान कहरें कि तीनों कानुन वापस लिए जाएं क्या लगता है आपको यह सही है जो वापस लिया जया है और आप टिसानी करते किस किस तरीके की समस्याओं को सामना करना पड़ता है यहां पर 40 रुपई किलो गिहूं है 1,000 रुपई जुताइट की है 3 पानी लगते हैं 75 रुपई डीजल है तो हम लोग क्या करें क्या हमारा जो नाज है वह 15 मुलता है कि आप लोग अपना अज मंडियों में ले जाते हैं ले जाते हूं तो वही तो बहुता घर जा वहां में यहां से सब्सक्राइब किसान है नहीं देता हैं उसके पासर और भी किसान का अनोलन चल रहा है यह किस तरीके के नुकसान है बहुत नुकसान है यह तो बुद्धान के हूं सस्ता भी रहा है देपी खात तेरा सो तसके दस अजार रुपए लागत अजबी गया है और यह कारेट भी रहा है यहाँ जार रुपए इसाब जोड़ा तो आठाव रुपए ने लिकिरी है वहाँ जारवर चट जाती है नहीं तीनों कानून में से कानून यह कहा गया है कि कांट्रेक्ट बेस पर फार्मिंग होगी जैसे कि बड़े बड़े उद्योपति आएंगे में यहां गेंहु से आपको कितना फायदा होगा को सबीसान हैसे कि तो क्या आपको डर है कि आपकी जमीने चली जाएंगे जमीन चली जाएंगे जब दे नहीं पाओगे कर जाओ एक नहीं लाद पाओ तो का उनका बनिय द्याब है कि हम खाम खईब तो तो बचार किने अब आप हैं तो इस से आपको शलाना कितनी हुआ से फाइदा हो नुकसान हो नाते ऑगार तरुकार sa किस तरीके से देखते हैं कि किसानों की समस्या किस तरीके से हल हो सकती है किसान समस्या जित पढ़े हैं ना हिट के रहे हैं कि मतलब यह किसान गल्द करें मैं किसान बहुत सही काम कर रहे हैं किसान अड़े हुए है कि तीनों वापस लिए जाए है मुएलिद हम ऑफ सरकार कह रहे ही कि हम दो पर कुछ बातों पर सहमती बना सकते हैं लेकिन जांगे किसान पर पूरे कानून वापस लेज़ कि बादना हो कितना सही है तो बिल्कुल सही है सेमतिय लोग कोई बाता है अपन कानू वापस लिए तो क्या आप लोग भी समर्थन करने जाएंगे दिल में जाएंगे यहां पर और भी किसान है आई यह मुन से जानते दादा क्या नाम है दादा अला नाम भागोती प्रसाद क्या कहना चाहेंगे जो त गांधी सरकार जबते देश आजाद भा तब यह कानूने सब नहीं आई है यह हम ज़्यादा पतलाना ही पड़ते हैं जत्ती समस्या किसानन पर है हम लोग अत्ता जेल नहीं की भगवाने जानता है आवा समझ यह भीया कानून जो अपनी तीन लगान है यह टाओंए और यह टाओंए लुपाय में है जब हम लाइते हैं अपन बेंचेन हैं बाला चगदा मई हां तो हमका खटा कुछ सब हो रही कुछ नहीं बची रहा है यह हिसाबन हमारा जीवन कहां पार हुई पाई तो क्या आपको लगता है मोधी जी सरकार बहुत गलत है आवा समन यह गाउं गाउं में गाउसाला बनवाती है जिसके कहां भाईया गाउसाला कहूं नहीं है अब भी फसल आप लोगों के हरा नास आरे भाईया जाखो चले नास अब ते वह बहुत ठाड़ी है आप कैसे काम चले हमरी समझ में कुछ या सरकार भीया नहीं आ रही है और जैसे अंदूलन ही कही है बिल्कुर सही है हम लोग सब तैयार है समरतन के लिए कि ये काम नहीं हटाई जा है आउसा ऩे यहां पर अंदोलन हो जहां पर वलाया जा था हम सरकार की हम यह कहेंगे इस गाम कर रही है यह करती है वासारा। जैसा कि आप देख रहे हैं कि सरकार तीन बिल लाई है कहती है कि इससे किसानों की आयद उगनी होगी और उनका परिवार बढ़िया से चलेगा लेकिन यहां पर किसान खुद कह रहा है कि साहब हमको यह कानून नहीं चाहिए आप यह कानून वापस ले लीजिए तो फिर क्यो किसानों सरकार जो है इन कानूनों को जबर जिससानों के उपर लादने पर तुलिव हुई है हमारे साथ कुछ और कुछ महिलाय भी है यह मारे और जिससी तरीके से जो है चल रहा है आंदूलन क्योंकि इस किसानों के लिए जो तीन कानून बनाए गए हैं जिसके लिए धरना चल रहा है दिल्ली के चारों तरब ये कितना सही है सही है बहुत सही है धरना सही है किसान सही है या सरकार सही है सरकार नहीं सही है क्यों कि सब काहिए मिने मतलब महिंगाई बढ़ा रही है बिजिली घबील है और किसानन किने आई जाए जौन ले का विड़ểm है अच्छा यह बात कही जा रहे जा गए कि से कPSAनों की आई दूगनी कर देगी इससे सरकार को फायदा होगा आपको क्या लगता है इससे सरकार इससे जो है पाइदा किसानों को होगा कि सरकारों को होगा कि उद्धोपतियों को होगा किसाना नो कुछ ना होई दुगनी काती है दुगनी का इह नहीं पाऊ तो बड़े बड़े खा जाती है यहां बार कहुचते नहीं है छोटे लोगन की ने अच्छा क्या यहां पर किसान जो है अपनी फसल मंडियों में जाके बेज पाता है कि नहीं बेज पाता हैं नहीं और बाकी जो सुग्धाइब किस तरीके से आप लोगों पूल रही है अभी अभी लोगों कुछ नहीं मिलता है तो हजार रुपए खाते हुआ आया नहीं जो क महिना मिने तीन हजार चार कर देती बताओ हम लोग कैसे दाई पई भे मलब तीन तीन चार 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 रुपे एक बीस दिन में आ जाती है विजली का बिल क्या स्मार्ट मीटर लगा है नहीं यही मीटर है उसके बावजुद कुछ नहीं चलता ग्रामीर एरिये में आप लोगो नहीं ना कुछ है और ना कुछ कूलर है ना फिरीज है ना पंखा है कुछ नहीं चलता है तब पर आता है तो आप हमारे चैनल के माध्यम से सरकार से क्या अपील करना चाहते हैं हम अपील करना चाहते हैं कि तो उन्हों सब चीज मने थोड़ी सुविद्धा मिले हमका थोड और जबकि कुछ चलता नहीं ऐसे में कैसे किसानों की आय जो है दुगनी की जा सकती है जहां पर पिट्रोल डीजल की मार अलग है राद भर किसानों को इस ठंड में जो है पसवों से अपनी फसल को बचाना पड़ता है और अभी दिल्ली के चारो ओर जिस तरीके से हमारे किसा किसान भाई जो है डटे हुए है कि काले कानूनों को लेकर और उसके बाद भी सरकार जिस तरीके का रवईया रखी है उसे देखने के बाद ये कहा जा सकता है कि अभी ये किसानों का दंगल बहुत ही लंबा चलेगा लकनों से जन्नायक एक्स्प्रेस न्यूस के लिए रज बिजनेश फर्मा